Hey guys, good morning. कैसे हैं आप लोग? आपका मोस्ट welcome है हमारे सेशन में। My name is abhijeet mishra, I am your G educator. आप देख रहे हैं हमारा current affair show. I hope कि आप अच्छे होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे। बहुत सारे बच्चों के आरआरबी प्री के एग्जाम्स हो गए होंगे, बहुत सारे बच्चों के होने हैं। जिनके एग्जाम्स हो गए हैं अब आगे देखने का समय है, और जो एग्जाम देने जा रहे हैं उनको ऑल the best. Guys शुरू करते हैं अपना सेशन। कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन हमारे पास वो आपको हम देंगे। गुड मॉर्निंग, यहाँ पे जितने लोग हैं, good morning guys, good morning, good morning, good morning, good morning. <laughs> चलो शुरू करते हैं अपना सेशन। अ, दोस्तों IBPS clerical basic to high batch की बात करें तो 4 अगस्त से हमारे टीम एबीपी का एक बैच लॉन्च हो रहा है फॉर the clerical examination. मतलब बेसिक टू हाई का मतलब यहाँ पर प्री मेन सारे एग्जाम को कवर करने वाले हैं, ठीक है। अ, नोटिफिकेशन एग्जाम की आ चुकी है, थोड़ा सा एग्जाम डिले चल रहा है, अच्छी बात है, हमें प्रिपरेशन करने का टाइम मिल जाएगा थोड़ा सा, है ना। <clears throat> तो ये भी हमारे पास एक अपॉर्चुनिटी है। हमारे कोर्स ज्वाइन करने पर आपको पूरा सिलेबस कवर कराया जाएगा और कोर्स आपका हिंदी इंग्लिश लैंग्वेज में होगा। पीडीएफ आपको तुरंत डाउनलोड करने को मिल जाएगा। टॉप एजुकेटर्स से पढ़ाते हैं आपको, हम लोग टॉप एजुकेटर्स में आते हैं, है ना। तो ये देख लीजिएगा आप लोग। डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेक्शन आपको मिलते हैं, वीकली क्विज मिलते हैं आपको, और unlimited access to the test मिलता है आपको, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। इस बार 29 अगस्त को आपका मेगा कॉम-, मेगा कॉम्बैट है, ठीक है। इस कॉम्बैट में आपको काफ़ी सारे प्राइज जीतने का मौका है, आपको, अ, मतलब स्कॉलरशिप भी मिल जाएगी अकेडमी पर। ये सब कुछ आप देख सकते हैं, लेकिन आपको इस कॉम्बैट को करना है एनरोलमेंट। और कैसे करना है, आपको AVP10 code लगाना है और यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट लेना है एनरोलमेंट। इसके अलावा दोस्तों बात करें तो हमारी Unacademy की फीस बढ़ने वाली है। अगर आप हमारे कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो हमारे कोर्स पर जाएं, परचेस करें और वहां पर AVP10 code लगाएं तो आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा, आपकी फीस कम हो जाएगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस। हमारे पास आपके लिए सीटी का लिए भी प्रिपरेशन के लिए अगर आप बैंक और एसएससी दोनों को ज्वाइन करना चाहते हैं तो वो भी कॉम्बैट, वो भी कॉम्बो पैक हमारे पास है। आपको 21% का डिस्काउंट मिल रहा है, फीस आपकी काफ़ी कम है इस समय, तो आपको अगर इसमें एडमिशन लेना है तो AVP10 code आपको लगाना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं दोस्तों जो आपको बता रहे थे। और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, आप मेरे प्रोफाइल को फॉलो कर लीजिए। ये हमारी प्रोफाइल है, ठीक है, सॉरी ये हाँ ये प्रोफाइल हमारी है। और इसको फॉलो करने के बाद आपको Unacademy पर हमारे paid classes as well as special free classes के नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। फॉर एग्जाम्पल ये सेशन जो आप देख रहे हो, अगर आपको इसके एमसीक्यूज करने हैं तो आपको यहाँ पर Unacademy पर जाना पड़ेगा और रात में दस बज के दस मिनट पे हमारी जो फ्री क्लास है उसमें आपको लेना पड़ेगा एनरोलमेंट। हालांकि लिंक मैं आपको प्रोवाइड कर देता हूँ टेलीग्राम चैनल पर भी, तो देख लीजिएगा। चलिए अब अब वक्त है इसका मोटिवेशनल कोट का, और हमारा जो मोटिवेशनल कोट है वो हमें क्या इंफॉर्मेशन दे रहा है, आइए देखते हैं। वेक अप विथ डिटर्मिनेशन। हम जब प्रिपरेशन करते हैं दोस्तों तो सुबह की नींद जो होती है हमारी बड़ी प्यारी सी होती है, लेकिन जब नींद खुलती है तो हमारे माइंड में एक उत्साह होना चाहिए, हमारे बॉडी में एक उत्साह होना चाहिए, एक प्रॉपर पॉजिटिव एटीट्यूड और डिटर्मिनेशन कि आज हमें हमारे ये ये टारगेट्स हैं, हमें ये क्लास लेनी है, हमें खुद से अपना ये सोल्यूशन करना है, हमें ये स्पीड टेस्ट करनी है। पूरा प्लान <coughs> आपके माइंड में होना चाहिए। And go to bed with the satisfaction. दोस्तों प्रिपरेशन आप कर रहे हो, मैं भी कर चुका हूं। हम कब डीमोटिवेट होते हैं, हमारा मोरल डाउन कब होता है? जब हम अपने टारगेट से दूर रह जाते हैं। हमको पता था कि आज अरुण सर ने परसेंटेज पढ़ाया है, आज विशाल सर ने कंप्रहेंसिव पढ़ाया है, आज पुनीत सर ने कोडिंग डिकोडिंग पढ़ाई है, लेकिन क्या हमने उसको फॉलो किया? प्रॉपर जितने हमें क्वेश्चंस करने चाहिए क्या हमने किया? हम टीवी सीरियल देखने लगे, या हम बिग बॉस देखने लगे, या फॉर एग्जांपल हमने आईपीएल मैच देखना शुरू कर दिया और हमारे टारगेट पूरे नहीं हो पाए। जब हम सोएंगे तो गिल्ट जरूर हमारे हार्ट में, हमारे माइंड में होगा और उससे कभी हमें सेटिस्फेक्शन नहीं मिलेगा। तो अगर आप एक सेटिस्फेक्शन वाली नींद चाहते हैं ना, तो आपको अपने टारगेट्स पूरे करने पड़ेंगे, सेक्रीफाइसेस करने पड़ेंगे और अपने अपना जो पूरा अपना जो ध्यान है ना वो अपने गोल पे लगाना पड़ेगा। चलिए शुरू करते हैं अपना सेशन और स्टार्टिंग करेंगे अपॉइंटमेंट और रिजाइन से। और यहाँ पर आपको हम इंफॉर्मेशन देने वाले हैं, एक बड़ी इंफॉर्मेशन है, नेवी की इंफॉर्मेशन, इंडियन नेवी। तो इंडियन नेवी की इंफॉर्मेशन है vice admiral mister S N Ghormade, Ghormade, ये एस एन घोरमाडे, ठीक है, हिंदी में, ठीक है। Take charge as the vice chief of the naval staff, vice chief of the naval staff, इसीलिए मैंने बोला कि अपॉइंटमेंट बड़ा है, हमें याद रखना पड़ेगा। तो vice admiral S N Ghormade ने नौसेना स्टाफ के उप प्रमुख के रूप में कार्यभार संभाला। Vice admiral S N Ghormade take charge as the vice chief of the naval staff. पहली इंफॉर्मेशन हमारे सामने देख लीजिए आप दोस्तों। तो क्या क्या पॉइंट हमारे पास है? Vice admiral S N Ghormade, ठीक, assume charge as the vice chief of the naval staff in New Delhi. तो vice admiral S N Ghormade जो है ये नई दिल्ली में नौसेना स्टाफ के उप प्रमुख अपॉइंट हुए हैं, ठीक है, डिप्टी अपॉइंट हुए हैं। तो एक इंफॉर्मेशन आपके लिए ये है जो जरूरी इंफॉर्मेशन आपके लिए, ठीक है। Vice admiral S N Ghormade, vice chief of the naval staff, ठीक। He succeed vice admiral G Ashok Kumar who retire on the thirty first July. तो ये जी अशोक कुमार को रिप्लेस कर रहे हैं because जी अशोक कुमार जी का रिटायरमेंट हो चुका है। रिप्लेसमेंट भी पढ़ना पड़ेगा आपको, जी अशोक कुमार को रिप्लेस किया है। नाम क्या फिर देखो एक बार, vice admiral S N Ghormade, किसको रिप्लेस किया है? जी अशोक कुमार को रिप्लेस किया है, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़े, आगे बढ़ते हुए आपको हम थोड़ा सा रिवीजन पॉइंट यहां पर देंगे, ध्यान से हमारी बात सुनिएगा। Border security force director mister Rakesh Asthana जो है, इनको दिल्ली पुलिस कमिश्नर तत्काल प्रभाव से अपॉइंट किया गया, आपको मैंने पढ़ाया था। और इनकी जगह ले ली है मिस्टर एस एस देसवाल ने, जो कि आईटीबीपी के डीजी भी हैं, एडिशनल चार्ज उनको दिया गया है। और air marshal Vivek Ram Chaudhari has been appointed as the new vice chief of the Indian air force. ये आईएफ की बात हो रही है, इंडियन एयर फोर्स की बात हो रही है। तो अगर एग्जाम में इंडियन एयर फोर्स के वाइस चीफ पूछेंगे तो आपका आंसर क्या होगा? विवेक राम चौधरी। और अगर इंडियन नेवल नेवल का पूछेंगे तो आपका आंसर क्या होगा? एस एन घोरमाडे। ध्यान देना, इसमें कंफ्यूज मत होना जी, नेवी का अलग है, एयरफोर्स का अलग है, ठीक है, ध्यान देना इसको। अच्छा और देख लेते हैं, senior IPS officer mister C Sylendra Babu was appointed as the new director general of the DGP Tamil Nadu. तो ठीक है, ये पॉइंट हमारा स्टेट लेवल का हालांकि इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता, लेकिन आपको जो मैंने नेशनल लेवल का पढ़ा है वो तो याद कर लीजिएगा, रीजन कर लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे और भी इंफॉर्मेशन है, जैसे मुकुल गोयल का, ये डीजी बने हैं police of the Uttar Pradesh. Sanjeev Kumar Sharma की बात कर लें, new deputy chief of the army staff, देख लो अब यहाँ पे हमने आर्मी का यानी इंडियन एयरफोर्स का भी इंफॉर्मेशन दे दिया, इंडियन नेवी का भी इंफॉर्मेशन दिया और इंडियन आर्मी का भी इंफॉर्मेशन दे दिया। Deputy chief of the army staff कौन बने हैं? संजीव कुमार शर्मा बने हैं। ये तीन इंफॉर्मेशन काफी ज्यादा जरूरी है और तीनों डिप्टी चीफ पॉइंट में हैं। Sanjeev Kumar Sharma deputy chief of the army staff, एक इंफॉर्मेशन ये हो गई, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं न्यूज अपॉइंटमेंट की, न्यूज नंबर टू, और यहां पर आपसे हम बात करेंगे Bharat bill pay appoint PayU Nupur Chaturvedi as the new CEO. फिर सुनो, फिर सुनो, Bharat bill pay, Bharat bill pay company कौन सी है जी? Bharat bill pay appointed PayU, कभी मतलब पेयू में काम करती थी Nupur Chaturvedi, Nupur Chaturvedi as the new CEO, ठीक है। चलो इसमें हमें ये तो क्लियर हो गया कि नुपुर चतुर्वेदी जो पेयू में काम करती थी उनको भारत बिल पे ने अपना सीईओ अपॉइंट किया है। लेकिन ये भारत बिल पे क्या है भाई? हम लोग भारत पे नाम जानते हैं, भारत पे हमारे देश में एक फिनटेक कंपनी है, हम नाम तो जानते हैं उसका, लेकिन भारत बिल पे का नाम क्या हम लोग जानते हैं? क्या हम लोग जानते हैं? थोड़ा सा हमको जाना पड़ेगा पीछे और याद करना पड़ेगा, हमारे देश में भारत बिल पेमेंट सिस्टम है ना, ये एक तरह का एप्लीकेशन है या एक तरह का पोर्टल है जिसके थ्रू अपने हम बिल्स को हम पेमेंट करते हैं गवर्नमेंट को। ये एनपीसीआई, ये national payment corporation of India का अपना एक प्रोडक्ट था, ठीक है। कुछ दिन पहले की बात होगी, आपको याद होगा, एनपीसीआई ने अपने अंडर में कंपनी बनाई थी, एनपीसीआई भारत बिल पेमेंट, ये एक कंपनी थी और एनपीसीआई ने अपना पूरा जो काम था वो इसको सौंप दिया था। ये उसी कंपनी की बात हो रही है। मतलब भारत बिल पे जो है ये एनपीसीआई के अंडर में काम करने वाली सब्सिडरी कंपनी है। आइए पूरी इंफॉर्मेशन आपको दिखाते हैं, देखो देखो। तो भारत बिल पेमेंट सिस्टम कह लो has appointed Nupur Chaturvedi as the new chief of the new chief executive officer. तो भारत बिल पेमेंट सिस्टम की बात करें तो ये तो एनपीसीआई का प्रोडक्ट अपना, देखो ध्यान से सुनना। On April first twenty one NPCI transferred all its BBPS mandate to a newly set up subsidiary called the NPCI Bharat Bill Payment Limited. अब ये ये न्यूज आ गई सामने पर, ये कंपनी है, ये कंपनी है। तो भारत बिल पे लिमिटेड ये एक कंपनी है, एनपीसीआई ने इसको बनाया है अपने सारे काम को। मतलब देखो एनपीसीआई काम क्या है दोस्तों, एनपीसीआई काम क्या है, हमारे देश में फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी को डेवलप करना, नए एप्लीकेशन जैसे यूपीआई, आईएमपीएस, ये सब एनपीसीआई ने ही डेवलप किया है, भीम एप्लीकेशन। तो एनपीसीआई काम डेवलपमेंट का है, किसी भी चीज को रेगुलेट करने का थोड़ी ना, कंट्रोल करने का थोड़ी ना।
तो इसीलिए क्या हुआ, एनपीसीआई ने सोचा हमें कंपनी बना दें जो कंपनी भारत बिल पेमेंट सिस्टम को कंट्रोल करेगी, रेगुलेट करेगी, उनके लिए सारे मैंडेट बनाएगी। तो ये कंपनी है जो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो एनपीसीआई भारत बिल पे लिमिटेड ने नुपुर चतुर्वेदी को अपॉइंट किया अपना सीईओ। क्लियर हो गया अभी? हाँ, एनबीबीएल, एनबीबीएल, हाँ याद रखिएगा इसे, ठीक है। ये पॉइंट हमारे पास है जो हमने एक्सप्लेन कर दिया आपको। तो आगे बढ़ते हैं, मेरे ख्याल से अभी आपको क्लियर हो गया होगा कि कौन सी कंपनी ने अपॉइंट किया इनको, ठीक है। अच्छा, रिवीजन पॉइंट में हमने आप, भारत रिवीजन पॉइंट में हमने आपको यहां पर भारत पे के बारे में इंफॉर्मेशन दी। तो भारत पे जो है वो अलग कंपनी है एंड भारत बिल पे अलग कंपनी है, इसमें कंफ्यूज मत होना। अब चूंकि भारत बिल पे पर कोई रिवीजन पॉइंट था नहीं, बस एक ही पॉइंट था जो हमने यहाँ पे आपको दिखा दिया, तो हमने भारत पे की कुछ रिवीजन पॉइंट आपको दिए हुए हैं, ठीक है। तो भारत पे जो है वो आईसीसी का ऑफिशियल पार्टनर बन गया है टिल 2023 तक, आपको मैंने पढ़ाया है, ठीक। अच्छा, और आगे बढ़े, Bharat Pe has acquired a multi brand loyalty platform Payback India worth thirty million dollar. तो भारत पे ने पेबैक इंडिया को एक्वायर कर लिया है थर्टी मिलियन डॉलर, ठीक है। तो ये दो इंफॉर्मेशन हमने आपको दी है, याद कर लीजिएगा। Good morning guys, good morning. आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं आपसे नेक्स्ट इंफॉर्मेशन की। और यहाँ पर बैंकिंग फाइनेंस और टेक्नोलॉजी, सॉरी बैंकिंग फाइनेंस और इकोनॉमिक न्यूज आपको हम देंगे। देखो पहली इंफॉर्मेशन दोस्तों, भारत सरकार ने अपना एक डेटा शो किया है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के हिसाब से गवर्नमेंट का राजकोषीय घाटा जो है वो 18.2% पहुंच गया है of the annual target. Exactly में ये जो डेटा है ये सीएजी ने दिया हुआ है, मतलब controller and auditor general of India. इसने क्या बताया कि भारत का राजकोषीय घाटा 18.2% पहुंच गया है। पूरी इंफॉर्मेशन आपके सामने देखिए दोस्तों। तो केंद्र सरकार का राजकोषीय घाटा जो है वो 2.74 लाख करोड़ रुपीस या फिर 18.2% है of the full year budget estimate at the end of the June according to data release by the controller general of the account, CGA, controller general of account ने दिया है, सॉरी, ठीक, कैग ने नहीं, सीजीए ने दिया है, कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट ने डेटा दिया कि भारत का जो राजकोषीय घाटा है वो 2.74 लाख करोड़ रुपीस या 18.2% है of the full year budget estimate, ठीक है। तो यहां पर अगर हम बात करें तो 18.2%, अब देखो पहले तो डेटा आपको आपके सामने है, जो डेटा हमने आपको यहाँ पे दिया ये तो हमें ठीक है, ये तो हम रट, रटना लेंगे, लेकिन इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब क्या हुआ हमें वो समझना पड़ेगा, ठीक है, हमें वो समझना पड़ेगा। रुक जाओ, हाँ, व्हाट इज राजकोषीय घाटा, ये होता क्या, तब तो हम समझे कोई चीज। व्हाट इज राजकोषीय घाटा, ये होता क्या, देखो फिस्कल डेफिसिट हम कैसे निकालते हैं, इसका फॉर्मूला होता है fiscal deficit is equal to total expenditure, मतलब भारत सरकार जो एक साल में एक वित्तीय वर्ष में जो भी एक्सपेंडिचर करेगी माइनस रेवेन्यू रिसिप्ट।
जिन बच्चों ने अभी हाल ही में मुझसे बजट पढ़ा है उनको ये पता होगा what is the meaning of revenue receipt. तो फिस्कल डेफिसिट का फॉर्मूला होता है total expenditure minus revenue receipt, ठीक। अगर आप इसको माइनस करते हैं तो जो आपको मिलेगा वही आपका फिस्कल डेफिसिट हो जाता है। अच्छा, टोटल एक्सपेंडिचर तो आपको क्लियर हो रहा होगा कि सरकार कहां कहां खर्च करती है, लेकिन ये रेवेन्यू रिसिप्ट का मतलब क्या होता है? देखो दोस्तों, अगर आप केवल रिसिप्ट की बात करें ना, केवल रिसिप्ट की बात करें, रिसिप्ट का मतलब इनकम एक तरह से, गवर्नमेंट को पैसे कहां कहां से मिलते हैं। तो रिसिप्ट में दो तरह की रिसिप्ट आती है, एक रेवेन्यू रिसिप्ट और एक आपका आता है कैपिटल रिसिप्ट। अब ये कैपिटल रिसिप्ट क्या होता है दोस्तों? कैपिटल रिसिप्ट का मतलब कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अपने खर्चे को पूरा करने के लिए जो बोरोइंग करती है, जो बोरोइंग वोरोइंग करती है, वो सब कैपिटल रिसिप्ट में आता है। और रेवेन्यू का मतलब क्या होता है? ये सरकार का अपना पैसा होता है। अपना पैसा मतलब क्या हो गया? जैसे जो टैक्स वैक्स गवर्नमेंट लेती है हमसे, है ना, तो ये भी इनकम है और ये भी इनकम है, कैपिटल रिसिप्ट। लेकिन हम जब फिस्कल डेफिसिट निकालते हैं तो ये पैसा हम काउंट ही नहीं करते हैं, हम केवल टोटल एक्सपेंडिचर और माइनस रेवेन्यू रिसिप्ट करते हैं, ठीक है। तो इससे क्या निकलता है? हमारा फिस्कल डेफिसिट निकलता है। तो आप ये फॉर्मूला याद कर लो, fiscal deficit equal to total expenditure minus revenue receipt, ठीक। और आपको बस याद क्या रखना ये कि केंद्र सरकार जो घाटा है वो कितना 2.74 लाख करोड़ रुपीस या 18.2% हो गया है पूरा जो भी हमने एस्टिमेट किया था उसका। तो इतना याद कर लो बस, इसमें और दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है इसमें, ठीक है। कल मेरा पेपर देखिए, एक बात मेरी समझिएगा आप लोग दोस्तों, आ, देखो मैं आपको बताऊं, हमें 8 साल का एक्सपीरियंस है पढ़ाने का, ठीक है। मैं और किसी चैनल की बात नहीं करूंगा और किसी फैकल्टी की बात नहीं करूंगा। अगर आप लोगों ने 50 अटेम्प्ट किया है तब भी आपने ठीक अटेम्प्ट किया है। मैं अच्छा नहीं बोल रहा हूं, मैं अच्छा नहीं बोल रहा, मैं ठीक बोल रहा हूं। अगर आपने क्वेश्चन मैंने देखे हैं, मुझे भी समझ आता है, मैंने भी एग्जाम दिया है, और हमारे बहुत सारे अच्छे बच्चों ने जो कि काफी प्रो लेवल के हैं क्वांट एंड रीजनिंग में, उनके अटेम्प्ट भी ऐसे ही हुए हैं, 50, 55, मैक्सिमम 60 तक, 62 तक। तो ये समझना मेरी बात दोस्तों, कुछ भी दिक्कत नहीं है, 50 अटेम्प्ट किया ठीक है। बहुत सारे बच्चों के पहली बार एग्जाम्स होंगे, आपने इतना अटेम्प्ट किया तो ठीक है, परेशान मत होइए। कोई आपसे बोला कि 70 कट ऑफ जाएगी 80, तो वो बेवकूफ़ है, कभी नहीं जानी है। इवन कोई 65 बोलेगा तो मुझे लगता नहीं 65 जानी है। मेरा जो, मेरा जो अपना मानना है, मुझे लगता है कि जो कट ऑफ, मतलब अभी तो बोल नहीं सकते बिकॉज एक पेपर बाकी है, बहुत सारे फेजेस बाकी हैं, लेकिन जहां तक मुझे लगता है कि 50 अटेम्प्ट ठीक है, परेशान मत होइए इतना, ठीक है जी, बिल्कुल ठीक है। हम आगे बढ़ते हैं, हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों। बात अच्छा हाँ, अगर हम आपको एक और इन्फॉर्मेशन दें, हमारे एक विद्यार्थी हैं अर्पित भारती, और इस बार के कॉम्बैट में अर्पित भारती ने 5वां स्थान लेकर ये आए हैं और बड़े बधाई की पात्र रहेंगे। इसके पहले भी अर्पित भारती ने चौथा स्थान, अर्पित भारती ने 5वां स्थान हासिल किया था और आशीष झा ने चौथा स्थान हासिल किया था। तो ये हमारे अपने स्टूडेंट हैं, हमारे टेलीग्राम चैनल्स के हैं, तो अर्पित जी को आप बधाई दे सकते हैं, 5वां स्थान इन्होंने हासिल किया है अभी हमारे कॉम्बैच में। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस, अब बात करेंगे न्यूज नंबर 2 की और इसमें क्या इंफॉर्मेशन देने वाले हैं। देखिए दोस्तों, PM Modi to launch e rupee on August 2, यानी आज की बात हम करें तो आज, आज पीएम मोदी ई रुपी नाम का एक आप कह सकते एप्लीकेशन तो नहीं बोलोगे आप, ई रूपी नाम का एक, एक, एक वे लॉन्च किया है। ई रूपी है क्या, इसको समझना पड़ेगा दोस्तों। मेरी बात पहले थोड़ा सा समझना क्या हम पढ़ाने जा रहे हैं आपको। मनीष जी बोले परेशान ना हो कोई भी और हंस रहे हैं, तो मैं क्या बोलूं आपसे, तैयारी छोड़ दो। मेरा काम हमेशा आपको मोटिवेट करना है और सही इंफॉर्मेशन देना है। चलो दोस्तों, क्या इसका मतलब है आप देखते हैं। यहाँ पे देखो, तो PM Modi will launch e rupee, a person and purpose specific digital payment solution on second August 21। यानी ये ई रूपी जो है ये एक तरह का डिजिटल पेमेंट सॉल्यूशन है। दोस्तों मेरी बात ध्यान से सुनना, मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना, वरना कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा। हालांकि मैंने ई रूपी के बारे में काफी इंफॉर्मेशन गैदर करने की कोशिश की न्यूज़पेपर से, पीआईबी से और इवन एनपीसीआई की साइट से। तो ई रूपी फंक्शन कैसे करेगा कहीं पर क्लियर मेंशन नहीं, कहीं पर भी क्लियर मेंशन नहीं है, लेकिन जितना मैं आपको समझ पाया हूं मैं, मैं, मैं आपको समझा दे रहा हूं कैसे काम करेगा। ई रूपी को क्यों बनाया गया है मेरी बात समझिएगा। तो बेसिकली ये सरकार की जो योजनाएं हैं उसमें आपको फायदा पहुंचाने के लिए बनाया गया है। देखो ये एक तरह का प्रीपेड सॉल्यूशन है, प्रीपेड। इसका मतलब क्या हुआ, मैं सिंपल एक एग्जांपल से क्लियर करता हूं आपको, ठीक है। देखो इसमें क्या हुआ दोस्तों, बहुत बार क्या होता है, जैसे मान लो हम बात करते हैं प्रधानमंत्री आयुष्मान योजना, जन आरोग्य योजना, जिसमें आप लोगों को 5 लाख रुपए का हेल्थ इंश्योरेंस मिलता है, हेल्थ इंश्योरेंस, ठीक। अब कोई व्यक्ति है बेचारा जो बीमार पड़ा, उसकी फैमिली ने उसको एडमिट कराया हॉस्पिटल में, उसका खर्चा वर्चा हो गया, उसका खर्चा हो गया, अब उसको पैसे रिफंड चाहिए, अब रिफंड चाहिए, अब वो रिफंड के लिए कहां कहां जाएगा, परेशान होगा। तो ये ई रूपी जो है इसमें क्या होगा, इसमें जो भी उसके खर्चे होंगे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उसको एक वाउचर के फॉर्म में, वाउचर, वाउचर के फॉर्म में दे देगी। उस वाउचर में नंबर पड़े होंगे या फिर क्यूआर कोड होगा, आप जाइए जहां आपको पेमेंट करना है वहां पेमेंट कर लीजिए। तो मतलब सरकार की योजनाएं जो हैं वो प्रॉपर एक व्यक्ति को मिल पाए ठीक से और व्यक्ति उसका लाभ उठा पाए। देखो पहले देखो, PM Modi will launch e rupee, clear है। अच्छा ई रूपी को डेवलप किसने किया है, एनपीसीआई ने किया है, एनपीसीआई ने किया है, तो ये भी याद रखिएगा। अच्छा आगे बढ़ते देखो, it is a cashless and contactless instrument for the digital payment, ठीक है। मतलब कैशलेस पेमेंट है, मतलब जैसे यूपीआई भी आपका कैशलेस पेमेंट वाला है, तो ये कैशलेस पेमेंट है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, it is a QR code और SMS string based e voucher. देखो देखो यहाँ पे, which is delivered to the mobile of the beneficiary, यानी ये आपके मोबाइल में आपको दे दिया जाएगा, उसमें पैसे पड़े होंगे, आपको जहां पेमेंट करना है वहां पेमेंट कर सकते हैं। इसमें देखो, the users will be able to redeem the voucher without a card, digital payment app on internet banking access. Simple सा मतलब नहीं है, जैसे आप लोगों ने कभी अमेजन वाउचर का यूज किया है, Unacademy से हम लोगों को अमेजन वाउचर्स मिलते हैं, हम अगर कोई टारगेट पूरा करते हैं, ठीक। अब वाउचर्स हमारे पास है, हम क्या करते हैं, हम अमेजन की साइट पर जाते हैं और वहां पर इस वाउचर्स को रिडीम करा लेते हैं। तो वैसे ही सरकार अपनी योजनाओं के वाउचर्स आपको देगी, आपके मेल पर दे देगी, आपके मैसेज में दे देगी, या फिर आपके फॉर एग्जाम्पल व्हाट्सएप पे कैसे भी वो ट्रांसफर कर देगी। अब वाउचर्स आपके पास हैं, उसमें पैसा पड़ा हुआ है, जहां भी आपको रिडीम करना है वहां आप रिडीम कर लो, सिंपल सी लैंग्वेज में।
तो ये काम करेगा। इतना ही मैं समझ पाया हूं, इसके ऊपर मैं समझ नहीं पाया हूं। एक बार ये आ जाए एप्लीकेशन, उसके बाद पूरा हम देख लें कैसे ये काम करता है, तो मैं और बेटर लैंग्वेज में आपको समझा दूंगा, लेकिन काम ये ऐसे ही करेगा। मैं फिर से एक्सप्लेन कर दे रहा हूं। जैसे मान लीजिए मैंने क्या किया, मुझे अमेजन वाउचर मिला, तो मैं कैसे करता हूं, मैं अमेजन की साइट पर जाके उसे रिडीम करा लेता हूं। वहां पर एक ऑप्शन आता है पेमेंट में, यूपीआई से करेंगे आप या डेबिट कार्ड से, क्रेडिट कार्ड से या वाउचर से। तो वाउचर पे क्लिक कर दिया आपने, वाउचर का नंबर डाल दिया, पेमेंट हो गया। तो ये ऐसे ही काम करने वाला है ये, लेकिन सरकारी योजनाओं के लिए देख लीजिएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर उससे क्या बात कर रहे थे, यहाँ पर हम बात कर रहे थे पीएम मोदी आज ई रूपी लॉन्च करने वाले हैं। ई रूपी क्या है? ये भारत सरकार के, ये एनपीसीआई के द्वारा बनाया गया एक तरह का पेमेंट सोल्यूशन है, जिसके थ्रू आप सरकारी योजनाओं को ई वाउचर के थ्रू पेमेंट कर पाएंगे। और बस यही है हमारे देश में कैशलेस ट्रांजैक्शन को बढ़ाने के लिए। ई रूपी आपको याद रखना है, ठीक है। इसे किसने डेवलप किया, तो एनपीसीआई ने, यह भी याद रखिएगा, एनपीसीआई ये भी याद रखिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे हम रिवीजन पॉइंट आपको देंगे टू द डिजिटल पेमेंट. जैसे दोस्तों National Payment Corporation of India ने टर्की के पेकोर से एग्रीमेंट किया था for the RuPay point of sale. मैं ये आपको कई बार रीजन करा चुका हूं। टर्की कंपनी पेकोर याद रखिएगा, ठीक। और देखिए यहाँ पे digital payment company PhonePe has launch India first wallet auto top up feature, ये भी मैंने पढ़ा है आपको। फोन पे ने भारत का पहला auto top up feature launch किया, ठीक है। और देख लीजिए financial software and system FSS, ये एक कंपनी का नाम है बेसिकली, ठीक। और एनपीसीआई इंटरनेशनल पेमेंट, इन्होंने आपस में एग्रीमेंट किया है, financial software and system and NPCI international payment to expand the UPI in the international market. UPI जो यूपीआई डेवलप हुआ है ना, यूपीआई यूपीआई जैसा एप्लीकेशन पूरे वर्ल्ड में केवल सिंगापुर के पास है और किसी के पास नहीं। ये इतना बेहतर एप्लीकेशन है। तो इसको इसको चाहती है हमारी एनपीसीआई कि मार्केट करें और इंटरनेशनल मार्केट में बेचें इसको। तो इसीलिए financial software and system and NPCI international payment के बीच में एग्रीमेंट हुआ है, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, और अब बात करते हैं आपसे नेक्स्ट इंफॉर्मेशन की, नेशनल न्यूज की। अब नेशनल न्यूज में हम बात करने वाले हैं आपसे कौन से पॉइंट की, देखिए दोस्तों, तो India take over UNSC presidency for the August 21। दोस्तों मेरी बात समझिएगा, आपको याद होगा कि भारत को यूएनएससी में मेंबरशिप मिली थी, जनवरी 1 से मेंबरशिप शुरू हुई है इनकी 2 साल के लिए। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, भारत इसका मेंबर बना था ना, जो पाकिस्तान और इंडिया दोनों खड़े थे तो इंडिया जीत गई थी, उसमें काफी हो हल्ला हुआ था पाकिस्तान में। तो इंडिया को यूएनएससी का मेंबर बनाया गया नॉन परमानेंट फॉर 2 इयर्स। तो जो भी देश मेंबर बनते हैं उनको एक महीने के लिए मिलता है प्रेसिडेंसी। तो भारत जो है वो यूएनएससी का, अरे यार मत करो, मत करो, मत करो, मत करो भाई, मत करो, ठीक है, हाँ, हाँ, चलिए भाई, क्या हो गया यहाँ पे, शायद कुछ दिक्कत आ रही है। आ, सॉरी गाइस, वापस आते हैं। यहाँ पे थोड़ी सी टेक्निकल फॉल्ट हो जा रहा है, पता नहीं क्या होता है यहाँ पे। चलो, तो यहाँ पे हम लोग क्या बात कर रहे थे कि इंडिया टेक्स ओवर यूएनएससी, यूएन, एक मिनट बस, ठीक है। India takes over the UNSC presidency for the August 21। तो मैं आपको ये बता रहा था कि कुछ टाइम पहले की बात है, इंडिया को यूएनएससी में एज अ नॉन परमानेंट दो साल के लिए अपॉइंट किया गया था। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, यहाँ पे पांच देश ऐसे हैं जो परमानेंट होते हैं और दस देशों को चुना जाता है जो कि नॉन परमानेंट होते हैं, उसमें इंडिया को चुना गया, ठीक है। और हर देशों को एक महीने के लिए बेसिकली यूएनएससी की मिलती है प्रेसिडेंसी, जो कि अगस्त महीने के लिए इंडिया को मिली है, ठीक है। आगे आगे बढ़ते हैं, देखते हैं यहाँ पे दो। तो India has assumed the presidency of the United Nation Security Council for the month of the August. तो आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा किस महीने के लिए भारत को यूएनएससी की मिली है प्रेसिडेंसी, आपका आंसर क्या होगा, अगस्त के लिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। As the president of the UN body, India will decide the agenda for the month, यानी अगस्त मंथ का पूरा एजेंडा भारत तय करेगा, भारत तय करेगा, ठीक है। India will focus on three priority area during its presidency. This include maritime security, peace keeping and the counter terrorism. तो भारत के एजेंडा में तीन चीजें हैं, वो देख लीजिएगा, ये आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो समुद्री सुरक्षा, शांति स्थापना और आतंकवाद विरोध शामिल है। फिर देखो यहाँ पे, तो इंडिया अगस्त महीने में यूएनएससी की कर रहा है प्रेसिडेंसी एक महीने के लिए पूरा, और पूरे मंथ का एजेंडा इंडिया तय करेगा। इंडिया के एजेंडा में तीन चीजें, कौन कौन सी? मैरीटाइम सिक्योरिटी का मतलब समुद्री सुरक्षा, पीस कीपिंग का मतलब शांति स्थापना, एंड काउंटर टेररिज्म का मतलब आतंकवाद का विरोध शामिल है इसमें। ये तीन चीजें आपको याद करनी पड़ेंगी।
ये तीन चीजें आपको याद करनी पड़ेंगी, ठीक है। आगे हम बढ़ रहे हैं, चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक। अब रिवीजन पॉइंट, इंडिया 2021 में ब्रिक्स की भी कर रहा है प्रेसिडेंसी, आपको मालूम ही है। इस बार ब्रिक्स जो है वो इंडिया होस्ट कर रहा है। अच्छा, और देखो, India set to begin its 2 year tenure as non permanent member of the UNSC from the 1 January. मैंने आपको पहले ही बोल दिया था कि यूएनएससी में इंडिया को मिली है मेंबरशिप और ये 2 साल के लिए मिली है as a non permanent member, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, न्यूज नंबर 2 की बात करते हैं। तो ministry of the social justice and start a scheme name I MISA. तो ministry of the social justice ने क्या स्टार्ट किया है, एक स्कीम लॉन्च की है आई मीसा, M E S A, I MISA. अब ये आई मीसा स्कीम क्या है वो देखो, यहाँ पे देखो, पहली बात आपके एग्जाम में क्वेश्चन इस तरह बनता है कि ये जो आई मीसा स्कीम है ये किस मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है। आपका आंसर क्या होगा, ministry of the social justice and the empowerment, ठीक है। अच्छा, अब ये है क्या बेसिकली, तो इसका मतलब है information monitoring evaluation and social audit in the financial year 21-22। यानी आई का मतलब क्या है, इंफॉर्मेशन, और एम ई एस ए का मतलब क्या है, monitoring evaluation and social audit. ऐसे का मतलब social audit in financial year 2021। अच्छा, मतलब हमको ये मालूम चल रहा है कि कुछ ऑडिटिंग की बात यहाँ पे हो रही है। तो मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस और एम्पावरमेंट ने आई मिसा लॉन्च किया है, information monitoring evaluation and social audit. आओ देखते हैं इसके बारे में दोस्तों। Under this scheme social audit are to be conducted for the all the scheme of the department starting from the 21-22। यानी इस वित्तीय वर्ष में भारत सरकार ने जो भी स्कीम लॉन्च की है उस स्कीम का सोशल ऑडिट किया जाएगा। What is the meaning of social audit, इसका मतलब क्या होता है देखते हैं आगे है कुछ। These are done through the social audit unit of the state and the National Institute of the, ये इतना इंपॉर्टेंट पॉइंट है नहीं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसमें इसमें मेंशन नहीं किया गया, मैं आपको मेंशन करता हूं भाई। सोशल का मतलब क्या होता है, सोशल बैंकिंग, सोशल ऑडिट। देखो भारत सरकार की योजनाएं क्या होती हैं, भारत सरकार की योजनाओं में जो प्रायोरिटी होती है वो होती है गरीबों के लिए या विकलांगों के लिए, या फॉर एग्जाम्पल हमारे देश में माइनॉरिटीज के लिए, या जो भी समाज से कट गए हैं, जो ऐसे लोग हैं उनको वापस लाना, ठीक। तो उस स्कीम में कितना पैसा वास्तव में खर्च हुआ इनके ऊपर और क्या आउटकम्स आए, इसे हम बोलते हैं सोशल ऑडिट, ठीक है। तो फिर देख लो यहाँ पे इंफॉर्मेशन क्या, ये अच्छी इंफॉर्मेशन है। तो ministry of social justice and empowerment ने लॉन्च किया है एक स्कीम जिसका नाम है आई मीसा। आई का मतलब इंफॉर्मेशन, एम का मतलब मॉनिटरिंग, ई का मतलब इवैल्यूएशन और एस का मतलब social audit for the financial year 21-22, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है वो आपको मालूम चल चुका है, किस मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है वो आपको मालूम चल चुका है, तो इतना पढ़ना है बस आपको। आगे बढ़ेंगे, आपको रिवीजन पॉइंट देंगे मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस का।
देखो, तो Ministry of Social Justice has started the call centre in major state under the E L D E R L I N, elder line project to address the problem of elders in the context of the COVID, COVID-19 pandemic. यानी Ministry of Social Justice and Empowerment ने हमारे पूरे देश में एक कॉल सेंटर स्टैब्लिश किया था अंडर द एल्डर लाइन, जहां पर एल्डर्स जो हैं उन्हें क्या दिक्कत आ रही है, मतलब क्या उन्हें प्रॉब्लम आ रही है कोविड नाइनटीन में, वो कॉल सेंटर बनाया गया था। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, याद रखना, ठीक है। दूसरा point, Union Social Justice and Empowerment Ministry launch 14, ये तो 14 क्रॉस डिसेबिलिटी अर्ली इंटर, ये पॉइंट इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, इसे मैंने डिलीट किया हुआ था, एग्जैक्टली पीपीटी सेव नहीं है, तो जो अभी हम वापस पीपीटी लगा रहे हैं वो ऐसी आएगी उसमें, इसमें ऐसी इंफॉर्मेशन, ठीक है। हाँ, ये इंपॉर्टेंट है। The Ministry of the Social Justice launch the Senior Care Ageing Growth Engine SAGE project to select, support and create a one stop access of elderly care product and the service by credible startups. ये देख लेना थोड़ा सा। तो मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस ने लॉन्च किया था सेग, एसएजी, इसका फुल फॉर्म है Senior Care Ageing Growth Engine project to select, support and create a non stop access of elderly care product. ये इसके बारे में इंफॉर्मेशन है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इंटरनेशनल न्यूज की। अब इंटरनेशनल न्यूज में हम आपको कौन सी इंफॉर्मेशन देने वाले हैं, देखिए, first goods train on Haldibari Chilahati route leaving for Bangladesh. तो हल्दीबाड़ी चिलाहाटी रूट पर पहली मालगाड़ी जो है बांग्लादेश के लिए रवाना हुई। अगर आपको याद होगा तो 26 जनवरी की बात है, 26 जनवरी को ये सेक्शन कर दिया गया था। इसके अलावा अगर हम बात करें बांग्लादेश की 50वीं जो एनिवर्सरी थी उसमें, तो उसमें ये रूट क्लियर कर दिया गया था। बात है 1965 की, जब इंडिया पाकिस्तान के बीच में लड़ाई हुई तो बांग्लादेश और इंडिया के बीच में ये रूट को बंद कर दिया गया था। उसके बाद इस रूट को अभी खोला गया। रूट का नाम क्या है? हल्दीबाड़ी चिलाहाटी, ठीक। तो इस रूट से पहली ट्रेन, पहली मालगाड़ी बांग्लादेश के लिए रवाना हुई, ठीक है। देखिए, the first goods train to carry stone chips, stone chips लेके जा रही to Bangladesh through the revive Haldibari Chilahati rail link left from the Damdim station of the Alipurduar division of in the North Frontier Railway. इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि बांग्लादेश और इंडिया के बीच में एक रूट खोला गया है जिसका नाम क्या है, ये देखिए यहाँ पे, तो हल्दीबाड़ी चिल्हाटी रेल लिंक, ये यहाँ पे, ठीक है, ये, और ये 1965 का पहली बार खोला गया था। तो यहां से पहली मालगाड़ी जो है वो हल्दीबाड़ी चिल्हाटी के लिए पहुंच आ गई है। दमदीन स्टेशन जो है अलीपुरद्वार डिवीजन का, वहां से अलीपुरद्वार डिवीजन, अलीपुरद्वार एक स्टेशन है बेसिकली, वहां से ये ट्रेन जो है ये दमदीन स्टेशन यहाँ पे, जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप जाते हैं प्रयागराज, तो प्रयागराज मेन स्टेशन है, बट उसमें नैनी, छिमकी या और भी स्टेशन होते हैं, आपके शहर में भी होंगे। तो अलीपुरद्वार का जो मतलब दमदीन स्टेशन है वहां से लॉन्च, यहाँ से ट्रेन गई।
तो ये देख लीजिएगा यहाँ पे अलीपुरद्वार मंडल के दमदीन स्टेशन से हल्दीबाड़ी चिल्हाटी रेल लिंक के माध्यम से एक पत्थर के चिप्स को बांग्लादेश के लिए ले जाया गया। तो ये पहली बार गई है तो इसलिए इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं। This route will provide a shorter route for the transit of the goods into Bangladesh from Assam, West Bengal, Nepal and Bhutan. यानी ये जो ये जो मार्ग है ये असम, पश्चिम बंगाल, नेपाल और भूटान से बांग्लादेश में माल के परागमन के लिए छोटा मार्ग प्रदान करेगा। तो ये जो लिंक है, ये लिंक जो है, ये ये लिंक दूरी को छोटी कर देती है। असम हो, वेस्ट बंगाल हो, इवन नेपाल और भूटान के साथ भी कनेक्शन इसके हैं। तो ये पॉइंट है। तो बस आपको याद रखना है इस रूट इस इस रूट का नाम नाम क्या है और हमने मालगाड़ी में क्या भेजा, स्टोन चिप्स भेजे हैं हमने, ठीक है। और ये मतलब बेसिकली कौन से डिवीजन से भेजा गया है, तो अलीपुरद्वार, अलीपुरद्वार दमदीन स्टेशन, ठीक है। तो राइट now अगर बात करें, at present five rail route connect Bangladesh and India namely. आपको नाम याद रखने की जरूरत नहीं है, केवल नंबर में याद करो पांच, तो पांच रूट है जो कि बांग्लादेश को और इंडिया को आपस में कनेक्ट करते हैं। एक इन्फॉर्मेशन ये हमारे पास, ठीक है। अब रेलवे लिंक की बात करें दोस्तों, तो रेलवे कनेक्शन की बात करें तो बांग्लादेश के अलावा इंडिया का और किन कंट्री के साथ रेलवे कनेक्शन है, तो भूटान के साथ हमारे पास एक रेलवे कनेक्शन है, ठीक। एक कनेक्शन भूटान के साथ है। म्यांमार के साथ अभी तक कोई लिंक नहीं है, बट लिंक बन रही है, एक लिंक बन रही है, अभी तक है नहीं अभी तक हमारे पास, ठीक है। और देखना नेपाल, नेपाल की बात करें, नेपाल के साथ हमारे दो रेलवे लिंक है, दो लिंक है। आप चाहे तो डीप में ना पढ़ें, केवल दो लिंक है वो याद रखिएगा। पाकिस्तान के हमारे दो लिंक है हमारे पास, दो रूट हमारे पास है, एक आपका दिल्ली टू लाहौर और एक आपका थार एक्सप्रेस जो कि मतलब जोधपुर से कराची चलती है, हालांकि बंद है अभी इसमें। तो ये दो रूट है। पाकिस्तान से दो लिंक है, भूटान से एक लिंक है, नेपाल से दो लिंक है, म्यांमार से अभी लिंक बन रहा है, बना नहीं है, और बांग्लादेश से पांच लिंक हैं। तो ये इस तरह से आप याद कर सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अवार्ड एंड ऑनर की बात करें दोस्तों, तो यहाँ पे हम बात करेंगे Serum Institute chairman Cyrus Poonawalla win Lokmanya Tilak national award. Lokmanya Tilak national award जो है ये लोकमान्य तिलक ट्रस्ट देती है हर साल, और इसकी प्राइस मनी है एक लाख रुपए। और इस बार ये अवार्ड जो है ये सीरम इंस्टीट्यूट चेयरमैन को मिलेगा, साइरस पूनावाला को। देखिए यहाँ पर दोस्तों, देखिए doctor Cyrus Poonawalla chairman of the Serum Institute of India has been selected for the prestigious Lokmanya Tilak National Award for 21. Doctor Cyrus Poonawalla chairman of the SII, इनको लोकमान्य तिलक नेशनल अवार्ड दिया जाएगा इस साल का कोविड नाइन्टीन की वजह से जो इन्होंने काम किया, ठीक। तो about the Lokmanya Tilak national award, इस अवार्ड को 1983 में स्टैब्लिश किया गया था, ठीक है। और ये मतलब basically the death anniversary of the Lokmanya Tilak ji के डेथ एनिवर्सरी पर ये अवार्ड दिया जाता है। इसकी प्राइस मनी एक लाख रुपए जो मैंने बताया आपको। आगे बढ़ते हैं।
रिवीजन पॉइंट की बात करें, Adar Poonawalla of Serum of India is the entrepreneur of the year 2020, इनको ये खिताब भी दिया गया है। Serum Institute CEO Adar Poonawalla among 6 Asian of the year <coughs> name by the Straits Times. Singapore का एक न्यूज़पेपर है स्ट्रेट टाइम्स, इसने पूरे एशिया में 6 लोग को सिलेक्ट किया जिन्होंने कोविड नाइनटीन पर अच्छा काम किया, उसमें अडार पूनावाला भी है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, देखिए graphic designer mister Anand Radhakrishnan win prestigious Eisner award. तो ग्राफिक कलाकार आनंद राधाकृष्णन को प्रतिष्ठित आइजनर पुरस्कार दिया गया है। आइजनर पुरस्कार देखिए यहाँ पे दोस्तों, तो मुंबई के रहने वाले हैं, ग्राफिक आर्टिस्ट हैं Anand Radhakrishnan, has won the prestigious Eisner award for his work on the on the Ram V authored novel Blue in Green. तो बेसिकली राम वी एक उपन्यासकार हैं, एक ऑथर हैं, नॉवेल लिखते हैं। उनकी ब्लू इन ग्रीन में जो ग्राफिक्स यूज किए गए हैं वो राधाकृष्णन जी ने बनाए हैं, इसीलिए इनको आइजनर अवार्ड इस साल का दिया जा रहा है। तो देख लो, आनंद राधाकृष्णन जी को अवार्ड दिया जा रहा है, कौन सा? आइजनर अवार्ड। ठीक, क्यों दिया जा रहा है? इन्होंने मिस्टर राम वी की बुक थी, नॉवेल था blue in green, blue in green, उसमें इन्होंने ग्राफिक्स डिजाइन किए थे कवर पेज पर, जिसके लिए इनको ये अवार्ड दिया गया है। ठीक है, देखो, और दो लोग को बेसिकली अवार्ड मिला गया। Anand share the award with the another UK based colourist John purse John purse John Pearson. तो यूके जॉन पियर्सन जो है उनके साथ ये अवार्ड शेयर करने वाले। Anand share the award with the another UK based colourist John Pearson. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। He won the prestigious Eisner award for the best painter multimedia artist, इसके लिए इनको ये अवार्ड मिला। ठीक है, तो फिर से एक बार रिवीजन कर लो, क्या पॉइंट पढ़ना है हमको। तो ग्राफिक आर्टिस्ट आनंद राधाकृष्णन मुंबई से बिलोंग करते हैं। इन्होंने मिस्टर राम वी की एक नॉवेल का डिजाइन किया था cover page blue in green, उसके लिए इनको ये अवार्ड दिया गया आइजनर अवार्ड। आइजनर अवार्ड के लिए दो लोग थे बेसिकली, तो इनको ये अवार्ड शेयर करना पड़ेगा UK based colourist John Pearson के साथ, और ये अवार्ड मिला है best painter and multimedia artist के रूप में मिला इनको। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। यहाँ पर रिवीजन पॉइंट भी आपको दिए गए हैं जो कि आप देख सकते हैं। ठीक, जैसे जैसे डॉक्टर चारू खोसला है ना, इनको प्रेस्टिजियस ग्रीन प्रेन्योर अवार्ड दिया गया है इस साल का। ठीक, MD of the Gujarat cooperative milk marketing federation R S Sodhi, इनको अवार्ड दिया गया है Asia Pacific productivity champion from Asian productivity organisation. तो एशिया पैसिफिक प्रोडक्टिविटी चैंपियन का अवार्ड इनको दिया गया है, पढ़ाया है मैंने आपको ये चीजें। शैलेश गोविंद की बात करें, ये असिस्टेंट प्रोफेसर हैं कहां पर, Mechanical and industrial engineering department, was conferred the award with the NSG Counter IED and Counter Terrorism Innovator Award 21. NSG Counter IED and Counter Terrorism Innovator Award for developing a blast resistant helmet. ठीक है, शैलेश गोविंद को मिला अवार्ड। और भी बहुत सारे पॉइंट हमारे पास हैं, जैसे इंडियन ओरिजिन अमिका जॉर्ज, इनको member of the order of the British Empire का अवार्ड मिला है। एल एन टी की बात करें, एल एन टी इन्फोटेक, इसने Snowflake global innovation partner of the year award जीता है। ये रीजन पॉइंट आपके लिए यहाँ पे। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की।
सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि जब दोबारा स्लाइड लगाओ तो वो सारी न्यूज़ आ जाती हैं जो आप हटा देते हो, तो थोड़ी सी दिक्कत यहाँ पर है। तो ये इन्फॉर्मेशन आप अपने से पढ़ लेना, पीडीएफ में इन्फॉर्मेशन है, इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। हम बुक्स एंड ऑथर पे आते हैं और यहाँ पर हम बात करेंगे उपन्यासकार कुणाल बसु की न्यू बुक आ रही है, टाइटल है in an ideal world, is set to be release in the 2022। तो in an ideal world book का नाम है, इसके ऑथर कौन है? कुणाल बासु, बस यही हमको याद रखना है, ठीक है। देखो तो एक बुक आ रही है इन एन आइडियल वर्ल्ड, इसके ऑथर है नॉवेलिस्ट कुणाल बसु और पब्लिशर कौन है? पेंगुइन रैंडम हाउस। तो ये इतना इंपॉर्टेंट तो नहीं होता है, आप बुक का नाम याद कर लो, ऑथर का नाम याद कर लो, वो आपके लिए जरूरी है, ठीक है। इतना पॉइंट आपको पढ़ना होता है। यहाँ पे हमने ऑलरेडी आपको रीजन पॉइंट किया हुआ है एंड बुक्स एंड ऑथर का हम ऑलरेडी सीरीज कर रहे हैं इस समय, कहाँ पर? अपने Unacademy पर। मे भी शायद आपको पता हो, हम दो पार्ट कर चुके हैं इसके ऑलरेडी। तो यहाँ पर एक बुक है वैसे द बेंच, ठीक। तो ये मेघन, इसने ठीक से दिया नहीं है, ठीक है। तो द बेंच आपको पता है दोस्तों ये बुक किसकी है, ये आपकी जो है ये डचेस ऑफ द ससेक्स, मतलब कि अगर हम बात करें तो जो ड्यूक ऑफ ससेक्स है, कौन प्रिंस, मैं नाम भूल जाता हूँ उनका, उनकी ये वाइफ है, क्या नाम है जी उनका? मेगन मार्कल इनका नाम पूरा है। ये आप लोग मुझे बता देना जरा कमेंट करके थोड़ा सा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। एलिफेंट इन द वॉर्म की बात करें, कल्कि कोचलिन इस बुक की ऑथर है। Sikkim history of the intrigue and the aliens, ये प्रीत मोहन सिंह मलिक इसके ऑथर है। तो ये सब देख लेना, ठीक है। हम आगे बढ़ते हैं। आप लोग को थोड़ा फॉलो करना पड़ेगा मेरे को, तो टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर लें, तो वहां पे आपको Prince Harry, Prince Harry sorry Prince Harry, हाँ, India and the Asian geopolitics, Shivshankar Menon, सच कहूं तो नीना गुप्ता, ये बुक के रिवीजन पॉइंट है जो आप यहाँ पे देख लेना, पूरा हमने आपको यहाँ पढ़ा दिया है। हम आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। एक्विजिशन और मर्जर की बात करेंगे तो Rajasthan Royal acquire Barbados franchise. तो बारबाडोस का मतलब क्या हुआ दोस्तों, जैसे आईपीएल होता है हमारे देश में, वैसे ही एक कैरेबियन प्रीमियर लीग भी है, सीपीएल। तो कैरेबियन प्रीमियर लीग में दो बार खिताब जीतने वाली बारबाडोस जो वहां की टीम है, उसको राजस्थान रॉयल्स ने एक्वायर कर लिया। और किसी भी आईपीएल टीम के द्वारा यह तीसरा एक्विजिशन है। पहली बार किंग्स इलेवन पंजाब नहीं, पहली बार कोलकाता नाइट राइडर ने एक्वायर किया था, दोबारा किंग्स इलेवन पंजाब ने, और तीसरा राजस्थान रॉयल्स। तो मतलब हमारे जो तीन कंपनियां हैं उन्होंने सीपीएल के तीन कंपनी को एक्वायर कर लिया है, ठीक है। देखो यहाँ पे the owner of the Rajasthan Royal have acquired a majority stake in the CPL, मतलब कैरेबियन प्रीमियर लीग की टीम है बारबाडोस ट्राइडेंट्स। तो बारबाडोस ट्राइडेंट जो है वो अब राजस्थान रॉयल्स के अंडर में आ गई, ठीक है। आगे बढ़े, it has become the third IPL franchise, जो मैंने बोला था आपसे, ठीक है, तो कैरेबियन लीग की तीन टीम हमने खरीद ली, एक खरीदी कोलकाता नाइट राइडर ने, एक पंजाब किंग्स ने और एक अभी आपका राजस्थान रॉयल ने खरीद लिया, ठीक है। तो रॉयल स्पोर्ट्स ग्रुप जो है are the owner of the Rajasthan Royal, इसने मतलब बेसिकली परचेस किया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। The two time CPL champion will be rebranded as the Barbados Royals. पहले इसका नाम बारबाडोस, बारबाडोस ट्राइडेंट था, अब इसका नाम क्या हो जाएगा, बारबाडोस रॉयल्स हो जाएगा। तो ये देख लीजिएगा थोड़ा, ठीक है। इसके अलावा थोड़ा सा यहाँ पे रीजन पॉइंट है, जैसे टाटा सन्स ने 32.67% शेयर एयर एशिया में और परचेस कर लिए हैं और टोटल 83.67% टाटा सन्स का हो गया एयर एशिया में। बायजूस ने आकाश को परचेस किया था वन बिलियन डॉलर में, ये भी पॉइंट आपको पढ़ाया गया है। गूगल ने फिटनेस ब्रांड फिटबिट को एक्वायर किया था 2.1 बिलियन डॉलर में। टोटल फ्रांस एक कंपनी है फ्रांस की, जिसने अडानी ग्रीन एनर्जी में 20% स्टेक परचेस किए थे 2.5 बिलियन डॉलर में। ये सब पॉइंट इंपॉर्टेंट है आपके, ठीक है। आईसीआईसीआई बैंक ने 9.09% स्टेक परचेस किए थे my class board educational solution private limited में। ये सब कुछ पॉइंट है, हम आगे बढ़ते हैं। स्पोर्ट्स की बात करते हैं। PV Sindhu beats He Bingjiao of China to win the historic bronze at Tokyo Olympic. तो पीवी सिंधु ने टोक्यो ओलंपिक में ही बिंग जाओ को हराकर ऐतिहासिक कांस्य पदक जीत लिया है। देखिए यहाँ पे दोस्तों, तो PV Sindhu scripted history as she defeated He Bingjiao of China to become the first Indian women to win the two individual Olympic medal. तो एक पॉइंट ये ध्यान देना, ही बिंग जियाओ याद रखना। तो इन्होंने, तो ये, ये इन्होंने इस बार ब्रॉन्ज मेडल जीता, आपको मालूम ही है, ठीक है। तो Sindhu had suffered a heart break loss to world number 1 Tai Tzu Ying in the semifinal. तो सिंधु जो है ये सेमीफाइनल में दुनिया की नंबर 1 खिलाड़ी ताई जू यिंग से हार गई थी, इसलिए इनको फिर कांस्य पदक के लिए लड़ाई करनी पड़ी, जो इन्होंने जीत लिया था basically. This is the second medal of India in the Tokyo Olympic. First medal won by the Mirabai Chanu in the 49 KG weight lifting category. तो ये आपको मालूम है सिल्वर मेडल हमने जीता हुआ है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। श्रीलंका के allrounder sorry Isuru Udana retire from the international cricket with immediate effect. तो श्रीलंका के हरफन मौला खिलाड़ी हैं इसुरु उदाना, तत्काल प्रभाव से इन्होंने संन्यास ले लिया अंतर्राष्ट्रीय खेल से, ठीक है। आगे बात करते हैं इनके बारे में थोड़ी सी। तो श्रीलंका के ऑलराउंडर हैं Isuru Udana has announced his retirement from the international cricket with immediate effect, bringing an end to his over decade long career. Isuru Udana, हालांकि इनका कोई लंबा करियर रहा नहीं है, फिर भी इन्होंने संन्यास ले लिया। इनका कहना है कि भाई जो यंग लोग हैं उनको मौका देना चाहिए थोड़ा सा। इसुरु उडाना की बात कर रहे हैं, ठीक है, इन्होंने संन्यास ले लिया। इसके अलावा हमने आपको संन्यास वाले पॉइंट पर काफी सारे रीजन पॉइंट यहाँ पे दिए हुए हैं, ठीक है। हमारी क्लास बीच में रुक गई, थोड़ा सा दिक्कत हो गई तो हम थोड़ा पीछे चलने टाइम से, तो रीजन पॉइंट आप याद कर लीजिएगा ताकि आपको हम पूरा सीए पढ़ा सके। पीडीएफ में सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी, ठीक है। डिफेंस की बात करते हैं। Thirty six edition of the Corbett between the India and the Indonesia begin in the Indian Ocean. देखिए तो इंडिया और इंडोनेशिया के जो कोस्ट गार्ड हैं वो हमेशा पेट्रोलिंग के लिए एक एक्सरसाइज करते हैं, कॉर्पेट नाम है इसका, ठीक है। और ये थर्टी सिक्स एडिशन है Indian coast guard and Indonesian coast guard. ये लोग कॉर्पेट पेट्रोलिंग करते हैं बेसिकली इंडिया और इंडोनेशिया की बाउंड्रीज का, जिसे हम कॉर्पेट बोलते हैं। छत्तीसवां एडिशन इस बार है, ये देखिए थोड़ा सा, ठीक है। The thirty six edition of the Corpet between India and the Indonesia is being held in the Indian Ocean region. तो हिंद महासागर में शुरू हुआ है छत्तीसवां एडिशन इंडिया इंडोनेशिया कॉर्पेट का, ठीक है। देखिए भारत की तरफ से इंडियन नेवल शिप सरयू ने पार्टिसिपेट किया है, सरयू, और इंडोनेशिया की तरफ से उनकी नेवल शिप है के आर आई बुंग टोमो, उसने पार्टिसिपेट किया। के आर आई बुंग टोमो ने पार्टिसिपेट किया इसमें, ठीक है। यहां पे भी रीजन पॉइंट है दोस्तों। The twelfth edition of the Indo Russian joint military exercise, exercise Indra जो है ये वोल्गो ग्रेड, वोल्गा ग्रेड में होगा, हम लोग पढ़े ये है ना, बारहवां एडिशन है। इसके अलावा इंडिया जापान ने भी आपस में एक बायलैटरल नेवल एक्सरसाइज किया था, ठीक है। नाटो का steadfast defender 21, US army lead defender Europe 21, ये भी हमने आपको पढ़ाया था बेसिकली यहाँ पे, ठीक है। पाकिस्तान और इजिप्ट ने आपस में स्काई गार्डियन वन किया था। इंडिया और थ्री यूरोपियन नेशन ने E U N A V four R मतलब यूरोपियन नेवल फोर्स नाम का एक्सरसाइज किया था, हमने पढ़ा ये सब चीजें, ठीक है। इसके अलावा इंडिया, श्रीलंका और मालदीव के बीच में टी टी एक्स ट्वेंटी वन हुआ था, है ना। इंडियन नेवल शिप तबर की बात करें, इसने पार्टिसिपेट किया था एक military exercise with the frontline frigate of the Italian navy, Tabar, T A B A R. तो आइए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बात करते हैं डेज की यहाँ पे। तो वर्ल्ड ब्रेस्ट फीडिंग वीक जो है वो एक से लेकर सात अगस्त तक सेलिब्रेट किया जाएगा। तो वर्ल्ड ब्रेस्ट फीडिंग वीक एक से लेकर सात अगस्त तक किया जाएगा। थीम इसकी है protect breast feeding a shared responsibility, ये थीम है इस बार की, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, वर्ल्ड लंग कैंसर डे। तो वर्ल्ड लंग कैंसर डे भी एक अगस्त को ऑब्जर्व किया जाता है। मुस्लिम वुमेन राइट डे एक अगस्त, जो हमारे देश में ट्रिपल तलाक जो कानून बना, ये दूसरा एडिशन है, है ना। तो मुस्लिम वुमेन राइट डे की बात करें, ये एक अगस्त को पूरे देश में सेलिब्रेट किया गया against the law of the triple, मतलब enactment of the law against the triple talaq, ठीक। The first Muslim women's right day जो है वो ट्वेंटी में था, तो ट्वेंटी वन में ये दूसरा एडिशन होगा, ये हमें ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है। The law is formally called the Muslim women protection of right और मैरिज एक्ट 2019। आगे बढ़ो, world ranger day thirty first July. तो वर्ल्ड रेंजर डे थर्टी फर्स्ट जुलाई को हम ऑब्जर्व करते हैं, ये भी याद रखिएगा। यहाँ पे हम, मैंने आपको पिछले सेशन में एक से लेकर पांच जुलाई तक की डेज बोले थे, आज छः सात दस, छह जुलाई को वर्ल्ड जूनोसिस डे, सात जुलाई को वर्ल्ड चॉकलेट डे, दस जुलाई को नेशनल फिश फार्मर डे, ठीक। ग्यारह को वर्ल्ड पॉपुलेशन डे, थीम आपके सामने लिखी है। बारह को world malaria day and third and fifteen को world youth skill day, theme आपके सामने लिखी है। इतना पढ़ लीजिएगा, पंद्रह तक खत्म कर लेगा कहानी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, उत्तराखंड का पहला ऑर्किड कंजर्वेशन सेंटर ओपन किया गया। उत्तराखंड का पहला, the first orchid conservation centre of the Uttarakhand was inaugurated in the Chamoli district of the state. Uttarakhand का पहला orchid conservation centre Chamoli district में ओपन किया गया है। ठीक है, ऑर्किड एक प्लांट होता है, आपको मालूम ही। About Uttarakhand, capital Dehradun and Gairsain, winter and summer. Governor Baby Rani Maurya, chief minister Pushkar Singh Dhami ji यहाँ पे हैं। ठीक है, नेशनल पार्क कौन कौन से हैं? तो Jim Corbett national park, Nanda Devi national park, Rajaji national park, valley of flower national park, ये सब कहाँ पे है? उत्तराखंड में है। इंडिया का पहला मॉस गार्डन भी है जो, वो कहाँ पे? उत्तराखंड में, नैनीताल डिस्ट्रिक्ट के खुर, खुरपताल में खोला गया था। इंडिया का पहला मॉस गार्डन। इंडिया का पहला conservation centre for snow leopard जो ये भी उत्तराखंड के उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट में खोला गया। भारत का पहला लाइकेन पार्क भी जो है उत्तराखंड के मुंशियारी डिस्ट्रिक्ट में खोला गया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। यहाँ पे highlight of the last week की इंफॉर्मेशन दी गई है। मतलब लास्ट वीक में सबसे इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन क्या थी? पीएम मोदी जी ने कई सारे एजुकेशनल इनिशिएटिव लॉन्च किए थे on the occasion of the first anniversary of the national education policy. एक बार फिर से आपको हम दिखाना चाहेंगे, देखो तो पीएम मोदी जी ने एड्रेस किया था नेशन को via video conferencing to mark the completion of the 1 year of the national education policy, जहां पर कई तरह के इनिशिएटिव लॉन्च किए गए थे। जैसे पहला एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट, ये देखो ये क्या है, एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट का मतलब क्या है? This initiative will provide multiple entry and exit option for the student in the higher education. इसका मतलब क्या हुआ? मल्टीपल एंट्री एंड एग्जिट का मतलब क्या हुआ? Student can select the course of their choice and can exit if they are not interested. Student need not stick to a particular stream. यानी कि अगर हायर एजुकेशन की बात करें, आप कोई भी ब्रांच या कोई भी कोर्स आप ज्वाइन करते हो, अगर आपको लगता है कि नहीं ये मेरे मतलब का नहीं है तो आप बीच में निकल सकते हो। अच्छा, और भी इसमें पॉइंट क्या है मैं आपको ऐड कर दूं। जैसे मान लीजिए कभी कभी क्या होता है, जैसे मान लीजिए कि मैं बीटेक कर रहा हूँ, 3-4 साल की बीटेक होती है फॉर एग्जाम्पल, 3 साल के बाद मुझे लगा, या 2 साल मैंने कर लिया, लेकिन फिर उसको लगा मुझे कुछ और, मुझे लगा मुझे स्टार्टअप करना चाहिए। 2 साल मैंने बीटेक किया, बीटेक को मैंने छोड़ा, मैं स्टार्टअप पे चला गया। स्टार्टअप मेरा फेल हो गया, मैं वापस आकर फिर से अपनी पढ़ाई कंटिन्यू कर सकता हूँ। तो ऐसे भी है इसमें आपको 2 साल का 3 साल का मिलता है, क्रेडिट मिलता है, और फिर से आप पढ़ाई कंटिन्यू भी कर सकते हो, ये भी इसका पॉइंट है। ठीक है, अच्छा और देखो यहाँ पे first year engineering programme in regional language, तो 14 भाषाओं में आपको इंजीनियरिंग पढ़ाई जाएगी अब। और देख लीजिएगा, और इसके अलावा जो पॉइंट है विद्या प्रकाश, विद्या प्रवेश, सॉरी विद्या प्रवेश, Vidya Pravesh is a 3 month play based school preparation module for the grade 1 student. तो विद्या प्रवेश जो है ये ग्रेड 1 बच्चों के लिए 3 महीने का प्ले आधारित स्कूल मॉड्यूल है बेसिकली। इंडियन साइन लैंग्वेज की बात करें तो इंडियन साइन लैंग्वेज को इंक्लूड किया जाएगा as a subject at the secondary level. Indian sign language की हम बात कर रहे हैं, इसको सेकेंडरी लेवल पे इंक्लूड किया जाएगा पढ़ाई में। निष्ठा 2.0 प्रोग्राम भी लॉन्च किया गया यहाँ पे, और सफल प्रोग्राम हम लोग बात इस पर ऑलरेडी कर चुके हैं, तो ये भी लॉन्च किया गया क्लास 3, क्लास 5 और क्लास 8 के लिए, है ना। तो ये एक पूरा पॉइंट है, एक बार देख लीजिएगा।
ठीक है दोस्तों, हमारा सी आज को उतना अच्छा हो नहीं पाया बिकॉज बीच में थोड़ा सा रुक गई चीज़ें, उसके बाद बहुत सारी स्लाइड अपने आप अपलोड हो गई जो मैंने डिलीट कर दी थी, कोई बात नहीं। एक बार पीडीएफ से आप इन्फॉर्मेशन ले लीजिएगा पूरी, और इसके एमसीक्यूज के लिए रात में दस बजे दस मिनट पे हम मिलेंगे ऑन द Unacademy, ठीक है। Thank you so much guys, अपना ख्याल रखिए।